Hello, welcome in Payas kitchen. और आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ आलू का instant lachha namkeen, जो एकदम क्रिस्पी बनेगा, ना तो ऑयली होगा ना काला पड़ेगा और एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ लिया है डेढ़ किलो आलू और उसको छील लिया है। और छील कर सारे आलूओं को हम पानी में डाल लेंगे। पानी के बाहर रखेंगे तो आलू काले पड़ जाएंगे, इसलिए जितने आलू हम छीलते रहेंगे सबको पानी में डालते रहेंगे। आलू मेरे छिलके तैयार हो गए हैं। अब इनको बनाना है हमें लच्छा। लच्छा बनाने के लिए मैंने ग्रेटर लिया है और जो मोटा ग्रेटर होगा, मोटी साइड से हम इसको कसेंगे या इसका लच्छा बनाएंगे। अगर आपके पास और ज़्यादा मोटा ग्रेटर है तो उसका यूज़ करें। जितना मोटा लच्छा बनेगा उतना namkeen भी अच्छा बनेगा। अब हमें लच्छे बना के इकट्ठे नहीं करने हैं, एक या दो आलू का लच्छा बनाएंगे और उसको हम पानी में डालते जाएंगे, वरना हमारा सारा लच्छा काला पड़ जाएगा। इस namkeen को बनाने के लिए ना जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो यही होता है लच्छे को धोना, क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है। अगर ये स्टार्च हम पूरी तरह से नहीं निकाल पाएंगे तो हमारा लच्छा काला पड़ जाएगा और जो ना देखने में अच्छा लगेगा और ना खाने में अच्छा लगेगा। ये बताना बहुत मुश्किल है कि हम इस लच्छे को कितनी बार धुलें। ये आलू की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। अगर आलू में स्टार्च कम है तो तीन चार बार में भी काम चल जाएगा और स्टार्च ज़्यादा है तो आपको पाँच छः बार भी धोना पड़ेगा। बस आपको ये देखना है कि जो हमने लास्ट पानी है वो बिल्कुल वैसा ही हो जैसा कि हमने टैप से निकाला था। अगर घर में namkeen बनाने का ये तरीका आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। लच्छे को धोकर और निचोड़ कर हमें साफ़ पानी में डालना है और इस तरह से निचोड़ना है कि लच्छे टूटे ना, क्योंकि अगर हम निचोड़ेंगे नहीं तो वही स्टार्च वाला पानी बार-बार साफ़ पानी में जाएगा। इस तरह मैंने इसको चौथी बार धो लिया है और धोकर पानी में डाला है। अब देखिए चार बार धोने के बाद में अब मैं पांचवी बार ठंडा पानी ले रही हूँ, जो मैंने फ्रिज में पानी रखा था वो लिया है। अब इसमें डालकर मैं इसको लगभग आधे घंटे के लिए रख दूँगी। और मैंने इस पानी में दो नींबू का रस भी मिलाया है और जिसे अच्छी तरह से मिला दूँगी। नींबू डालने से लच्छों का कलर एकदम वाइट रहेगा, काले नहीं पड़ेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे, इसलिए नींबू डालना ज़रूरी है। चलिए अब नींबू आधा घंटा हमारा लगभग हो चुका है और लच्छे को मैंने एक चलनी में निकाला है, नीचे भगोने में रखा है ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए।
अब इन लच्छों को लगभग 50 परसेंट तक सुखाना है। सुखाने के लिए मैंने पंखे के नीचे एक कॉटन का कपड़ा बिछा दिया है और इस पर इनको मैं अच्छी तरह से फैला दूँगी और पंखा चलाकर वेट करेंगे इनके सूख जाने का। जब ये 50 परसेंट सूख जाएँगे तब इनको हम फ्राई करेंगे। लच्छों को सूखने में लगभग चार घंटे लगे हैं और मैंने यहाँ तेल को हाई टेम्परेचर पर गर्म किया है। अब मैं थोड़े थोड़े लच्छे इसमें डालकर इसको फ्राई करूँगी और हमें यहाँ बहुत सावधानी रखनी है, तेल बहुत गर्म होता है और लच्छे गीले होते हैं, इसलिए तेल एकदम ऊपर आता है। तो इसलिए लच्छों को बहुत सारा एक साथ नहीं डालना है थोड़े थोड़े करके डालेंगे। और जब सारे झाग बंद हो जाएं तो गैस की फ्लेम कम करके थोड़ी सी देर इसे तेल में रखेंगे और फिर इसको निकाल लेंगे। निकालने के लिए हम इसको छलनी में निकालेंगे ताकि जो इसका एक्स्ट्रा तेल है वो नीचे से निकल जाए इस तरह से, और हम इसे भगोने में रख देंगे। अब दूसरा बैच डालेंगे। इसी तरह जितना भी लच्छा है बारी बारी से उसको फ्राई कर लेंगे। यकीन मानिए ये namkeen बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनती है। आप इसे एक बार घर में ज़रूर बनाएं और आपको जो भी फ्लेवर पसंद हो वो इसी फ्लेवर का इसमें मसाला डालें, जैसे कि पुदीना फ्लेवर या जीरा या फिर आ, सादा मीठा namkeen, उसी तरह से आप इसे बना सकते हैं। अब इसमें डालने के लिए मैंने इसमें मूंगफली के दानों को भी फ्राई कर लिया है और इसे ओवर फ्राई नहीं करना है, यानी कि ज़्यादा देर तक इसे नहीं पकाना है। जब इसके दाने चटकने लगे तभी इसको निकाल लें और निकाल के हम बने हुए चिवड़े में इसको डाल देंगे।
अब अपने टेस्ट का इसमें हम मसाला मिलाएंगे। मैंने इसमें पुदीना फ्लेवर मिलाया है, सूखे हुए पुदीने का पाउडर और हरी मिर्च को सुखा के मैंने पाउडर बनाया है, मैंने वो डाला है इसमें थोड़ा सा इसको चटपटा बनाने के लिए, और थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा सेंधा नमक और भुने हुए जीरे का पाउडर। आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं। व्रत में खाने के लिए बहुत अच्छा namkeen है। अब इसे हम अच्छे तरीके से मिला देंगे ताकि मसाला namkeen में अच्छे तरीके से मिल जाए। लीजिए, ये namkeen तैयार हो चुका है। आप घर में इसको ज़रूर बनाएं एक बार और मुझे बताएं कि कैसी बनी है। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।